हेलो प्रेंट्स नमस्कार जो डीशे रिग्जाम वोचर चैनल से मैं राजी इसकुमार सोनी आज हम लोग है एच जेस और पीची एस जे के संबंध में जो इंग्लिस का पेपर होता है उसके अंत्रगत ट्रांसलेशन को पढ़ेंगे और आज हम ट्रांसलेशन सीखने के लिए जो बहुत ही बेसिक चीज है उस कंसेप्ट को किलियर करेंगे वीडियो को ध्यान से देखिएगा सुनिएगा समझिएगा जिनको यह समझ नहीं आता कि हम सेंटेंस को कहां से सुरू करें कहां से सुरू नहीं करें चुकि में जो ट्रांसलेशन हिंदी से इंगलिस करने के लिए आते हैं वो सेंटेंस इतने लंबे होते हैं कि उनको अरेंज करना उतने कम समय में जितना हमको इलाट किया गया है दिक्कत होती है इसलिए आपको अभ्यास करना ही पड़ेगा और कोई दूसरा रास्ता नहीं है दूसरी बात यह आपकी वोकेब यानि की वोकेबलरी बहुत अच्छी होनी चाहिए तभी आप सेंटेंस को करेक्ट लिख पाएंगे एजजेस लेविल का लिख पाएंगे और चुकि हजेस यह PCSJ का एक्जाम है इसलिए उसमें ट्रांसलेशन का या यूं कह लीजिए इंग्लीज का एक लेविल होता है उसी लेविल में आपको चलना होगा आपके पास थोड़ा बहुत लीगल टर्मलोजी भी होना चाहिए तो चलिए मैं आज बात करने वाला हूँ बर्व की बात करने वाला हूँ इस बर्व को समझ लिया तो आपको टेंस भी समझ आ जाएगा और time भी समाज आ जाएगा आज हम time and tense को अलग करके देखेंगे और हम देखेंगे ये आपस में कैसे connect होते हैं किसी भी sentence में अगर जब हम बर्व की बात करते हैं तो इसका मतलब हम इन दोनों की बात करते हैं जब भी हम ये technical word बर्व इस्तेमाल करते हैं तो हम tense और time दोनों का बात करते हैं tense का मतलब हो गया tense की अंतरगत मिला होता है action प्लस time ये दोनों चीजें मिल करके tense term को पूरा करती है ठीक है तो इसलिए हम tense को समझने के लिए action और time को समझना होगा action और time को बताने के लिए हम sentence में बर्व इस्तेमाल करते हैं अब confuse नहीं होना देखो हम लोग को पढ़ना तो बर्व है तो ये बर्व का मतलब हुआ tense and time तो और tense का मतलब होता है action प्लस time तो आप यूं कह सकते हैं कि बर्व का मतलब tense हम सिर्फ समझने के लिए ये बातें इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम ये मान के चल रहे हैं कि हमको translation सीखना है नहीं आता है इसलिए हम initial way पे थोड़ा सा सस्ती terminology यूज़ करके समझने का प्रयास मैं यह मैं समझाने का प्रयास आपको कर रहा हूं तो इतनी सी बात है और इतनी सी बात आपको समझना है कि बर्व का मतलब action प्लस time अगर हम बता दें तो जो word ऐसा होगा जो action और time sentence के अंतरगत आ करके denote करने लगेगा हम उस word को ही बर्व बोल देंगे बस ये आप समझ लिजए और इन दोनों को मिला करके हम tense बोलते हैं तो tense की आप लोगों ने बच्पन से अभी तक बहुसरी पहचाने पड़ी होगी और पहचान रटी भी होगी आपको पता भी होगा आती भी होगी लेकिन अभी आपको वहाँ उन पहचान को दिमाग में नहीं लाना है अभी आपको यह देखना है कि आपने tense के अंतरगत पढ़ा की present tense होता है, past tense होता है, future tense होता है यह आपने पढ़ा रखा है, तो हम इसको tense क्यों कहते हैं क्योंकि हम इसके इंतरगत जो भी बर्व यूज करते हैं वो time और action दोनों की बात करती है तो अब हम यह यहाँ पर आपको बताना चाहते हैं कि इसको आप अभी time मानिए इसको भी आप time मानिए इसको भी time मानिए और इसको आपको पढ़ना ही नहीं है चुकि यह future कोई tense होता ही नहीं है इसको मैं बाद में आपको बता हूँगा क्यों नहीं होता है और अगर होता है तो फिर हम इसको कैसे इस्तेवाल करते हैं तो अब अब देख लिजे प्रजेन time और past time को देख लिजे तो यह time इसलिए हम यहाँ पर पढ़ेंगे क्योंकि हमें यह जानना है कि हम इस वक्त जो भी बात कर रहे हैं वो बात किस समय की हम कर रहे हैं या किस समय कर रहे हैं यह यह कह दें कि कोई भी action जिसकी हम अभी चर्चा कर रहे हैं उस सम्मंद में उसका क्या status है time के recording तो कहने का मतलब यह है कि कोई भी action कोई भी action किसी भी time में जो भी present past या future आप बोलते हैं कोई भी time में चार status में से किसी एक status में जरूर होगा जब हम बात कर रहे होते हैं तो action के जो status होते हैं वो indefinite continuous और परफेक्ट और परफेक्ट कांटिनिवस यह होते हैं अब हम इसको progressive भी कहते हैं परफेक्ट को completed भी कहते हैं और इसको completed और incomplete भी कहते हैं यहां समझ लेना है तो continuous को हम progressive भी कहते हैं और incomplete भी कहते हैं तो अगर हम किसी action की बात कर रहे हैं तो वो action किसी भी time में इन चार status में से किसी भी status में जरूर होगा अगर हम tense पढ़ रहे हैं, tense समझ रहे हैं तो यह आप मानके चलिए कि यह किसी भी action की चार stages होती हैं यह status होते हैं कुछ भी आप कह सकते हैं अपने समझने के लिए और यह चार status किसी भी action के लिए present में भी होते हैं होते हैं और past में भी होते हैं और यही future में भी होगे लेकिन future कोई tense नहीं होता इसलिए हमें इसको अलग से समझना और पढ़ना पड़ता है और इसके लिए थुड़ा सा special बेवस्ताय भी की गई हैं तो अब यह चार status समझ में आ गया तो अब आप यह कह सकते हैं कि अगर कोई ऐसा word जो action और time denote करता है उसे हम बर्ब कहते हैं तो बर्ब के फिर चार पांच प्रकार भी होने चाहिए है ना क्योंकि यही एक word है जिसे हम बर्ब कहते हैं इसी से ही हमें action का status पता चलेगा इसी से ही पता चलेगा हमको इसलिए हम इसको tense के अंतरगती उच करते हैं इसलिए हमको यह tense इसलिए हम इसको tense बोलते हैं यह कह सकते हैं इतनी बातें बड़े आराम से आप समझ लो क्योंकि यही आपका foundation है translation के लिए अभी हम देखेंगे इसी को तो यह बर्ब जो है जिसे हम action word के नाम से जानते हैं इस action का जो status है वो चार में से कोई एक होगा और यह status बताने वाले word को ही हम बर्ब कहते हैं टेकनिकल में टेकनिकल हम इसको बर्ब बोलते हैं होते यह action word है ठीक है तो अब आपको समझ में आगया बर्ब तो अब बर्ब के भी प्रकार होने चाहिए जब action के stages हो सकते हैं तो हम जो भी हमारे पास status हैं उन stages के लिए सेम बर्ब तो हमें यूज नहीं कर पाएंगे चुकि जब अलग-अलग stage है तो बर्ब भी हमको अलग-अलग यूज करनी पड़ेगी यनि कि action word हमको फिर अलग-अलग तरह से यूज करना पड़ेगा जो हमें बताएगा कि ये किस time की बात कर रहा है और उस समय उस action का status क्या है indefinite है, incomplete है, complete है या complete और incomplete दोनों है ये हमको पता चलेगा इससे तो इसको अभी हम देखते हैं तो जब भी आप पढ़ते हैं, काइंट साब बर्व पढ़ते हैं, तो आप किसी भी बुक में देखेंगे, तो जनरली इसके तीन फर्म के बारे में चर्चा होती है जो भी आप किसी बुक में पाच कालम भी होते हैं तो हम दोनों की चर्चा करेंगे, लेकिन इस पेसली पहले आप बर्व के तीन फर्म, जो भी आपके बुक में बने होते हैं, कालम के इंतरगत उनको समझे वो क्यों बने होते हैं और उनका काम क्या होता है तो देखे अगर आप देखेंगे बर्ब के काइंड में तो आपको प्रजेंट का कालम मिलेगा पास्ट का कालम मिलेगा इसके बाद फ्यूचर का कालम आपको कभी नहीं मिलेगा आपको पास्ट पार्टी सिपल का कालम मिलेगा यह आपको सीखना है यानि कि जब भी किसी भी किताब में अगर काइंट साब बर्व पढ़ेंगे तो टेंस तो तीन होते हैं लेकिन आपको दो ही टेंस की फार्म मिलेंगी तीसरे टेंस की फार्म नहीं मिलेंगी फ्यूचर की कोई फार्म नहीं होती है उसको हम आरेंज करते हैं क्योंकि future कोई tense नहीं होता है इसलिए यहीं कहीं से हम लोग arrange करकी future tense सीखेंगे तो हम यहां देख लेते हैं कि future की तो कोई बर्व नहीं होती तो उसकी हम चर्चा नहीं करेंगे present फाम होता है past फाम होता है और past participle फाम होता है अब यहीं पर हम आपको यह बता दें कि past participle बर्व नहीं होती यह बर्व नहीं होती यह होती है adjective इसको हम बर्व के रूप में प्रियोक करते हैं तो हम क्यों करते हैं कैसे करते हैं हम अभी चर्चा करेंगे लेकिन अगर आप लिस्ट की बात करते हैं तो जो भी past participle का कालम होता है वो बर्व का कालम नहीं होता है लेकिन बर्व सेक्शन में वो दिया गया होता है क्योंकि उस कालम का हम बर्व के रूप में भी प्रियोग करते हैं इसलिए लेकिन वास्तों में ये एगजिक्टिव होता है, तो हम एक उधारन लेते हैं प्रिजेंट फार्म को हम बेस फार्म भी कहते हैं, यानि कि कोई भी बर्व इस फार्म में ही हमेशा होती है हमेशा अपने बेस फार्म या बेसिक फार्म में होती है और अगर कोई वर्ब अपने बेस फार्म में बेसिक फार्म में है तो हम ये कहते हैं कि ये वर्ब प्रजेंट फार्म में हाए और इसके बाद पास्ट फार्म पास्ट फार्म में ये वर्व भी टू यानि जिसको हम भी टू बोलते हैं यानि कि इस बेस्ट फार्म का सेकंड फार्म होता है या यूं कहें कि बेस्ट फार्म यानि जो प्रिजेंट फार्म है उसका वो पास्ट फार्म होता है तो present farm card जो second farm होगा उससे हम past farm बोलते हैं और इसके बाद इसको हम भी थ्री भी बोलते हैं भी थ्री हम इसलिए बोलते हैं क्योंकि हम इसको बर्वी की तरह यूज करते हैं तो अब मैं एक करने बता देता हूं इस farm को हम अकेले यूज कर सकते हैं इस farm को हम अकेले यूज कर सकते हैं अकेले यूज करने का मतलब है कि without helping verb हम इन दोनों farm का यूज कर सकते हैं लेकिन इस farm का हम without helping verb यूज नहीं कर सकते हैं और जब तक हम इसके साथ helping verb यूज नहीं करेंगे तब तक ये past participle ही रहेगा वो भी थ्री हो नहीं सकता past participle को भी 3 बनाने के लिए इसके साथ हम helping verb यूज करते हैं और दूसरी बात ये बता दें जब भी helping verb के साथ में भी 3 यूज की जाएगी तो वो जिस भी action की बात करेगा वो action complete होगा यानि कि हम completed action की बात कर रहे हैं तब भी हम इसका यूज करते हैं यह आपको यहां पर इसके बारे में याद रखना है बहुत सी समाने साथ हैं go base farm है right base farm है walk base farm है जब हम यह second farm में जाते हैं तो यह went हो जाता है यह wrote हो जाता है अब हम अगर past participle में जाएंगे तो यह went gone हो जाएगा wrote written हो जाएगा और यह walk-d walk-d ही रहेगा तो अब हम इसकी भी चर्चा कर लेंगे कि कुछ ऐसी ऐसे word होते हैं action word होते हैं जिने हम बर्व कहते हैं जिनके तीनों farm अलग-अलग होते हैं और यह अलग-अलग होते हैं और यह अलग-अलग जो फार्म होते हैं या तो बिलकुल अलग होते हैं या फिर उनमें उनके अंदर के वाविल्स को चेंज करके डवल करके हम उनका second और third farm बनाते हैं तो यह हम next में सीखेंगे लेकिन यहां हमें सिर्फ यह जानना है कि जो बर्व के फार्म होते हैं और जो action के stages होते हैं उनका match आपको पता होना चाहिए आना चाहिए तो यहां पर हम अब देख लेते हैं कि हमारे पास जो action का stage या status है वो indefinite, incomplete, complete और complete और complete incomplete यह साट में लिख ले रहे हैं टाइम बचेगा थोड़ा सा अब देखिए अगर हम present की बात करेंगे तो यह याद रखना है आपको कि अगर indefinite यूज़ कर रहे हैं तो या तो आप base farm यूज़ करिए base farm ही यूज़ होगा अब base farm यूज़ करने के लिए जब हम इसको बर्व बोलने लगेंगे जब हम go को बर्व बोलने लगेंगे तो या तो हम इसको गोज लिख पाएंगे या हम केवल go लिख पाएंगे दो ही में लिख पाएंगे simple sentence के अंतरगत तो ये go और go क्यों लिखते हैं ये हम जब present को especially पढ़ेंगे तब हम देख लेंगे अगर incomplete है यानि कि present हो या past हो या future हो continuous हो यानि कि incomplete हो या कोई भी action अगर present में incomplete है या past में incomplete है या future में incomplete है तो उसके लिए हम helping बर यूज करके time तो बता देंगे लेकिन अगर action incomplete है तो ये जो भी बर्व रहेगी उसमें आपको in plus करना ही होगा अब अगर present में आपका action incomplete है ये बताना है तो इसके साथ हम h, r और m लगा करके ही इस बर्व को ing के रूप में यूज करेंगे यानि कि h, r, m plus verb plus ing ये लिखना ही लिखना पड़ेगा अब अगर यही past में action incomplete होता तो h, r, m का वाज और वर्व हो जाता ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है जो बहुत ही basic transition सीख रहे हैं उनके लिए खासतोर से ये फाइदेवन चीज है अगर कोई action जिसकी आप बात कर रहे हैं वो present में incomplete है तो जब भी कभी complete action की बात करेंगे तो हम बर्व के रूप में past participle का यूज करेंगे तो अब past participle gone है तो हम अकेले gone नहीं लिख पाएंगे चुकि अगर अकेले gone लिखते हैं तो इससे action पता ही नहीं चलता चुकि ये action high नहीं इसके लिए हमें complete सो करने के लिए present में complete सो करने के लिए हमें ये तो hedge यूज करना पड़ेगा helping bird या high भी यूज करना पड़ेगा और उसके बाद ही हम गाने लिख पाएंगे यानि कि इसके बाद ही हमको बीथरी लिखना है उसके बाद ही आपको बीथरी लिखना है इससे हमें पता चल गया कि ये action incomplete है अगर action complete और incomplete है तो अब आपको पता चल गया कि complete के लिए तो हम ये यूज करते हैं और incomplete के लिए हम ये यूज करते हैं तो इन दोनों को mix करके ही हम को यहां पर लिख पाएंगे तो देखिए हम जो complete सो करता है तो बो तो ये सो करेगा है जह है और गान सो करेगा ठीक है तो ये तो complete के लिए ये सो करेगा तो ये तो लानी लाना है लेकिन इसके अंदर incomplete भी डालना है तो incomplete डालने के लिए इसको mix करना पड़ेगा तो इसको mix करने के लिए हम इस बर्व को EGA RRM को B vwerb B कहते है EGA RRM को B vwerb कहते है SART में इसको B vwerb कहते है तो अब हम यह तीनों तो इसके साथ लगा नहीं पाएंगे इसलिए हम यहाँ पर B vwerb यूज गरेंगे अब हम को पता है कि अगर जब भी हम helping vwerb máyaj vlogs और hal ev यूज गरेंगे तो बर्व का थर्वाम लगाना पड़ेगा तो हमें इस बर्व को इसके साथ मिक्स करना है इसलिए हम हायच या हैव लिख करके इसका थर्वाम यूज़ करेंगे तो बी का थर्वाम बीन होता है तो हमने ये बीन यहां पर लगा दिया अब जब हमने third form लगा दिया तो अब ये वाली third form यहां नहीं आएगी अब इसके बाद जो भी ये बर्व आएगी वो incomplete so करेगी ये तो complete so कर दिया पूरा है जो रहा है plus बर्व की third form ये complete so करता है incomplete क्या so करता है बर्व के साथ ing और उसके साथ b बर्व होना चाहिए तो ये देखो b बर्व भी है और b बर्व का ही हमने third form इसकी वज़े से लगाया है लेकिन है ये बी बर्व तो इसलिए हम इसके साथ में बर्व की ing ही लगा पाएंगे और third form इसमें नहीं लगा पाएंगे अ तो इसके साथ हम time भी add करते हैं अगर हमारे sentence में दिया गया है तो और उसके साथ में अब time भी दो तरह का हो सकता है action जो complete हुआ उसका हम निशित time पता है या हमें उसका सही time पता नहीं है अनिशित time पता है तो हम अगर निशित time पता है तो sense का use कर देते हैं अगर निशित time पता नहीं है तो हम फार का यूज कर देते हैं तो इसके बाद ही हम time लिखेंगे तो इस access का मेंटर है यही पास्टेंज का मेंटर है और ये पास्टेंज का मेंटर क्यों हों आपके जहां कहीं भी बर्म है वह अपने second form में आ जैसे कि अब अगर हम past की बात करते तो अभी जो past indefinite होता उसके लिए हम यहाँ पर V2 यूज कर लेते अगर past incomplete होता progressive होता या past continuous होता तो हम इस rm की जगह वाज वर यूज कर लेते अगर past का complete या perfect tense होता तो हम hedge have की जगे hedge have की जगे hedge use कर देते अब hedge क्यों यूज करते क्योंकि hedge have तो present form है have बर्व का have तो present form है और चुकि हम past की बात कर रहे हैं और past में second form लगती है तो हम hedge use कर देते हैं इसका चुकि हैब, hedge, hedge इसकी फाम होती है तो हम वहाँ पर hedge have की जगे hedge use कर देते, hedge helping बर्व बन जाती और इसके साथ में past participle को बीतरी बना करके लिख देते action completed past में हो जाता और इसी तरह से complete और incomplete सो करने के लिए जहां कहीं hedge have been लिखा हुआ है, वहाँ पर हम hedge been अके लिख देते और चुकि hedge past में आ गया bean be की फाम हो गई इसलिए हम इसके साथ भी बर्व की ing फाम लगाते और time के लिए same use करते, तो इस तरह से हम present और past का जो combination है action और action के stage का और उसके साथ में उसके time का तो अगर ये combination आपको complete है आपको पता है तो आप से sentence जो भी हिंदी में आया है उसका tense कभी गड़बड नहीं होगा आप से, इसलिए कभी भी अगर आप लिखते हैं तो याद रखिए कि अगर जो भी वर्व है वो अपने आप में प्यूलर फार्म में होती हैं अच्छ एक बात यहां पर और समझ लीजिए बहुत जरूरी है यह time line देखिए यहां पर present होता है present सिप इतना ही है इधर future होगा अगर हम आगे जाएंगे तो आपको future ही मिलेगा पीछे जाएंगे तो हमें past मिलेगा ठीक है तो अब यहां यह देखिए कि यह present सिप इतना ही है इतना ही है इसके बाद इधर past है इधर past है तो यहां पर मैं यह बता रहा हूँ कि present से हम past में यहां भी past होगा जितना भी पीछे आएंगे उतना past होता जाएगा तो यहां पर मैं आपको यह बता रहा हूँ कि past tense कभी उच करना है और past perfect यहनि कि past tense और past perfect tense यह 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 देखिए कि past indefinite और past perfect tense कभी उच करना है तो देखिए अगर present से आप past में जाते हैं तब तो आपको भी to ही उच करना है यहनि कि past indefinite ही उच करना है याद रखिएगा लेकिन अगर आप past से past में जाते हैं तो फिर यह tense कभी उच नहीं होगा आपको यह tense यूज करना है यानि कि past perfect perfect यूज करना है यानि कि head plus v3 यूज करना है यह याद रखिएगा यह गलती हो जाती है लोगों से तो प्रिजेंट से past में जाएए हमेशा भी तू यूज करिए जादा तर हिंदी का जो translation आता है वो present से past में ही होता है लेकिन फिर भी बीच में बहुत सारे sentence ऐसे मिल जाते हैं जो past से past में जाते हैं तो वहाँ पर ऐसे sentence का जो translation है वो height प्लस B3 से ही करना होता है तो उसमें आप सतरक रहेगा ध्यान दीजेगा ये important बात थी और इसके लिए आपने मैं बता दूँ चुकि आप सब लोग बुद्ध जीवी लोग है इसलिए एक sentence तो आपको याद होगा जो हम लोगों ने बच्पर में बहुत पड़ा है कि डाक्टर के आने से पहले रोगी मर चुका था देखिए कितना simple है आपको मैं याद दिला रहा हूँ जिससे आपको मेरा ये वाला concept किलियर हो जाएगा उस समय जरूर नहीं हुआ होगा लेकिन अब हो जाएगा डाक्टर के आने से पहले रोगी मर चुका था तो देखिए यहाँ पर ये समझना है कि कौन सा काम पहले समाप्त हुआ और उसके बाद फिर कौन सा काम हुआ तो अब ये ये देखिए डाक्टर के आने से पहले रोगी मर चुका था तो पहले क्या हुआ रोगी मरा डाक्टर बाद में पहुचा ना डाक्टर बाद में पहुचा तो यहां पर यह जो है यह है प्लस भी थरी से बनेगा और यह काम चूंकि इसके बाद हुआ यह आपका भी टू में बनेगा अब यहां यह देख लीजिए कि अगर अभी रोगी बीमार है तो हम ने डाक्टर को बुलाया डाक्टर को काल किया तो हमने प्रजेंट से पास्ट में ने कि कुछ देर बाद ही तो डाक्टर आएगा और डाक्टर पहुँच नहीं पाया रोगी मर गया तो यहां दो एक्सन हो रहे हैं और यह दोनों पास्ट में हो रहे हैं चूकि यह हम प्रजेंट में बात नहीं कर रहे हैं ये तो दोनों एक्संड पास्ट में हो चुके ह हम आज बात कर रहे हैं, कि ढक्टर के आने से पहले रोगी मर चुका था, यानी कि वो जो काम कभी हमारे सामने हुआ था, उसकी चर्चा हम आज कर रहे हैं, आज कर रहे हैं चर्चा, तो ये काम प्रेजेंट में नहीं हो रहा है, हम अभी बात कर रहे हैं, लेकिन बात हम पास्ट की ही कर रहे हैं, तो ये दोनों एक्षन पास्ट में हुए, तो जो एक्षन प्रेजेंट से पास्ट में जाएगा, वो भी तू वाला है, और जो एक्षन की बात ही नहीं कर रहे हैं हम प्रिजेंट में बैट करके पास्ट की बात कर रहे हैं वो तो मेरे साथ वो घटना हो चुकी है उसकी चर्चा माज कर रहे हैं हो सकता है मैं चार दिन पहले पास दिन पहले कहीं गया हूं और मेरे साथ यह घटित हुआ हो कि मैं स्टेशन में हो रहे हैं उसमें past से past में काउन सा एक्सान हो रहा है जो past से past में एक्सान हो रहा है उसको है प्लस v3 से ही आपको बनाना पड़े गा और जो present से past में उस time गया वो आपका भी तू यानि कि past indefinite में बनेगा ये ऐक बात तो यह किलियर हो गई मुझे लगता है अब अगर इसको हम करना चाहेंगे तो आप सबसे बन रहा होगा इसलिए इसको मुझे यहां पर करने की आऊ-सकता नहीं है हो सकता है आपके दिमाद में आप ही किया हो कि क्या होगा और आप मैच कर लीजिए अगर जो मैं बोल रहा हूँ ध्यान से सुनें और दिमाग में लाइए अपना इसका ट्रांसलेशन और देखिए कि एक्दम से मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है अगर नहीं कर रहा है तो फिर मैच कर आईए दूसरी बात यह है कि हम बर्व में तो कभी हम गोज यूज करते हैं कभी हम गोज यूज करते हैं इसके लिए प्रजेंट में प्रजेंट में ही मात्रिय ऐसा संभव है पास्ट में ऐसा बिलकुल संभव नहीं है चुकि एक ही फार्म होती है वी तू तो हम यह प्रजेंट में बात करते हैं प्रजेंट की यह बर्व है बेस फार्म में है यह बर्व बेस फार्म में है प्रजेंट की यह यह बर्व प्र तो ऐसा इसलिए लिखते हैं चुकि अंग्रेजी की सारी की सारी वर्वें plural होती हैं यह आप याद रखिएगा plural होती हैं बहु बचन में होती हैं ठीक है और इसको हम subject के according यूज करते हैं क्योंकि आपने नियम पड़ा होगा जिस बचन का करता होगा उसी बचन की किरिया हम य जानते हैं यहीं कि subject और वर्व का agreement आपस में सही होना चाहिए और agreement का मतलब यह है कि जिस बचन का करता होगा उसी बचन की किरिया होगी तो अगर एक बचन का करता है तो किरिया भी एक बचन की होगी तो हम यहां क्या करते हैं वर्व को singular बनाने के लिए ICIS जोड लेते हैं इसलिए इसको हम singular वर्व बना देते हैं और कुछ नहीं करते हैं और अगर हमें हमारे पास जो subject होगा वो बचन का होगा तो हम गो ही यूज़ करते हैं बेस फार्म यूज़ कर देते हैं क्यों चुकि बेस फार्म अपने आप में पूलर होती है इसलिए अ आपको ICIS बर्व के साथ जोड़ना है अगर subject पूलर है तो आपको सीधे बेस फार्म ही यूज़ करना है क्योंकि ये बेस फार्म अपने आप में पूलर होता है इसलिए हम लिखते हैं ही गोज सी प्लेज ही राइट्स देगो यूबीप ऐसे लिखते हैं हम देगोज नहीं लिख सकते यूबीप नहीं लिख सकते तो ये पता चल गया कि हम अगर S E A E S किसी बेस फार्म में लगाते हैं तो क्यों लगाते हैं और हम कहां यूज़ करते हैं अगर हम इन ही को निगेटिव बना देते हैं, यह तो सिंपल हो गए, सिंपल सिंटेंस कहलाते हैं, इन ही को निगेटिव बना देते हैं, तो अगर सब्जेक्ट के सब्जेक्ट एसेस का है, तो बर्व एसेस वाली होगी, तो अगर बर्व एसेस वाली है, इसको निगेटिव नेगेटिव बनाने के लिए डू अर्वका योज करते हैं तो अब डू नाट तो लगाएंगे ही लेकिन अगर हमारे पास ऐसी कंडिसन है कि सबजेक्ट सि Infinite है तो बर्व भी हमारे पास सि innovate है तो सि में ऐसी एस लगाते हैं सिंपल सेंटेंस में वह ऐसी एस हेल्पिंग बर्व में जुड़ जाता है इसलिए डच नाट के साथ में जो बर्व आएगी अब यह बेस फार्म में हो जाएगी अगर यह एस पी वाला होता सब्जेक्ट प्यूलर होता तो उसमें बर्व जीरो होती यहने की बेस फार्म में होती जब बेस फार्म में होती तो हम डू नाट लगा करके उस बर्व का ही यूज कर देंगे यहने की बर्व को हम सीधे बेस फार्म में ही रख देंगे तो इस तरह से हम प्रजेंट इंडिफिनेट टेंस में सिंपल सेंटेंस और नेगेटिव सब्जेक्ट होता है और बर्व सिमिलर होती है तो हम सिमिलर वार्व के साथ में डू की जगे डजनाट लगाते हैं और उसके साथ में फिर बेस फाम लगा देते हैं चुड़िकि इसका यहां यूज कर चुके हैं इसलिए हम इसको हटा देंगे और सीधे बर बेस फ़र्म यूज कर देंगे और इसलिए हम लिखेंगे हम ऐसे लिखेंगे यहां पर थोड़ा सा फर्क कर देते हैं और यह आपको पता होगा लेकिन फिर भी गलतियां होती है इसलिए उगलतियां नहों आपको बहुत सी चीजें जो अभ्यास में नहीं हैं अभ्यास में आजाएं और बेसिक तरीके से आजाएं अब आपको इतनी जानकारी हो गई है तो अब इससे आप पास्ट में अपने आप कर सकते हैं जो कि पास्ट में पास्ट वाली वर्व ही यूज करनी हैं कहां कैसे यूज करना है यह आपको पता चल गया है एक्सन के स्टेजिश और उसके साथ में जो भी टाइम है उसको प् और जो स्टेटस है यह स्टेजेज है एक्सेन के यह दोनों मिल करके टेंस को फार्म करते हैं और ट्रांसलेशन के अंतरगत जब कभी हम इन कंबिनेशन को यूज करते हैं तो हम उसको टेंस टेक्निकली बोल देते हैं अब भी हम इसके आगे का पार्ट करेंगे और उसके वाद फिर से ट्रांसलेशन की अपनी सिरीज शुरू करेंगे और जब भी हम ट्रांसलेशन बनाएंगे तो यह सारी चीजें मैं बार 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 बोलता रहूंगा ताकि आपको बार बार सुनने से वो चीजें लर्ण हो जा याद की हुँ चीज भूल जाती है लेकिन बार-बार सुनी गई, समझी गई चीज भूलती नहीं है वो अब्यास में आ जाती है तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके जरूर बताईएगा अगर अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और अगर आप चाहें तो अपने मित्रों को सेयर भी कर सकते है थैंक्यू फार वाची